हेलो वियर्ज, मैं मॉनिका, आपके सामने इस बार में लेकर के आ रही हूँ एक ट्रडिशनल वॉल हैंगे, तो चलिए शुरू करते हैं अपना आर्ट वर्ग मैं यहां कार्डबोर्ट पर अपलाई करने के लिए एक पेस्ट बना रही हूँ और जिसके लिए मैं ले रही हूँ टेलकम पाउडर, आपके पास जो भी टेलकम पाउडर मौजूद हो आप उसका प्रियोग कर सकते हैं इसके साथ ही मैं ले रही हूँ थोड़ा सा ग्लू और बहुत थोड़ा सा पानी और इन तीनों चीजों को मिला कर मैं इस पेस्ट को कार्डबोर्ट के उपर ब्रस से अपलाई करूँगी जिससे उसका सर्फेस थोड़ा सा सकत हो जाए बाकी बचे हुए पेस्ट को हमें कोन बना कर उसमें भर लेंगे जिससे की हम उसे मेहंदी की कोन की तरह इस्तमाल करते हुए अपनी मन चाही डिजाइन कार्डबोर्ट के पीस पर बना सकें श्रुबात में आपको इस कोन को यूज करना थोड़ा मुश्किल लग सकता है लेकिन जैसे जैसे आपको प्रेक्टिस होती जाएगी आप आसानी से अमनी मन चाही डिजाइन को बना सकेंगे कि अपको बना सकता है कि अपको बना सकता है जब कार्ट बूर्ट पर डिजाइन्स बन जाएंगे और वे सूख जाएंगे तब मैं उनमें एक्रेलिक कलर करना स्टार्ट करूँ कि अपको बना सकता है दीरे दीरे बहुत संभाल कर मैं डिजाइन के हार इसे में कलर फिल करूँगी कि अपको बना सकता है कि अपको बना सकता है कि अपको बना सकता है झाल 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 पहले मैं प्लेन कलर यूज़ करूँगी और बात मैं उसका डार्क या लाइट शेट लगा कर उसमें डेप देने की कोशिश करूँगी झाल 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 मेरी कोशिश रहेगी कि टेलकम पाउडर और गलू के पेश से बनाई गई डेजाइन पर कोई कलर ना करूँगी ताकि डेजाइन अच्छे से उभर के सामने आ सके झाल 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 कलर फिल हो जाने के बाद मैं छोटी छोटी डिटेल्स को भारना सुरू करूँगी जिसके लिए मैं लाइट डार्क शेट्स के साथ साथ वाइट कलर भी यूज गूँगी झाल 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 आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा अगर अच्छा लगा है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स पर वाचिंग बाबाइ झाल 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 झाल